नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पाइल्स जैसी गंभीर बीमारियों को भी कर देगा दूर। इस प्रकार से आप प्रयोग करें घरेलू औषधि का। जी हाँ, अमरूद में मौजूद विटामिन और खनिज शरीर को कई तरह की बीमारियों से बचाने में मददगार होते हैं। साथ ही ये इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाता है। अमरूद खाने की सलाह डॉक्टर भी देते हैं। अमरूद खाने के और क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसके बारे में हम आप सभी को आज बता रहे हैं। हाई एनर्जी फ्रूट अमरूद हाई एनर्जी फ्रूट है। जी हाँ, अमरूद एक हाई एनर्जी फ्रूट है जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं। ये तत्व हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा डीएनए को सुधारता है अमरूद में पाया जाने वाला विटामिन बी नाइन। जी हाँ, शरीर की कोशिकाओं और डीएनए को सुधारने का काम करता है ये। दिल का साथी अमरूद में मौजूद पोटेशियम और मैग्नीशियम दिल और मांसपेशियों को तंदुरुस्त रखकर उन्हें कई बीमारियों से बचाता है, मजबूत करता है ये इम्यून सिस्टम को। अगर आप अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना चाहते हैं तो अमरूद का सेवन करना बहुत फायदेमंद होगा। इसके अलावा सर्दी जुकाम में भी अमरूद के नियमित सेवन से आपको लाभ होता है। समस्या आपको सर्दी जुकाम होने का खतरा बिल्कुल कम हो जाता है। विटामिन ए और ई, जी हाँ, अमरूद में पाया जाने वाला विटामिन ए और ई आंखों, बालों और त्वचा को पोषण देता है। अमरूद में मौजूद लाइकोपीन नामक फाइटोन्यूट्रिएंट्स शरीर को कैंसर और ट्यूमर के खतरे से बचाने में सहायक होते हैं। स्किन केयर के लिए भी बेहद ज़रूरी होता है ये। अमरूद में बीटा कैरोटीन होता है जो शरीर को त्वचा संबंधी बीमारियों से बचाता है। इसके अलावा अगर आप कब्ज की समस्या से जूझ रहे हैं तो अमरूद का नियमित सेवन करने से कब्ज की समस्या में राहत मिलती है। फल के साथ ही अमरूद की पत्तियों का सेवन मुंह के छालों को दूर करने में कारगर होता है। अमरूद का रायता, चटनी, अचार और शेक खाने का स्वाद बढ़ा देते हैं। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने के लिए अमरूद मेटाबॉलिज्म को सही रखता है, जिससे शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर नियंत्रित रहता है। कच्चे अमरूद में पके अमरूद की अपेक्षा विटामिन सी अधिक पाया जाता है, इसीलिए कच्चा अमरूद खाना ज़्यादा फायदेमंद होता है। अमरूद में फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है, इसीलिए यह डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बहुत अच्छा होता है। थायराइड को ये नॉर्मल करता है। थायराइड में भी डॉक्टर्स अमरूद खाने की सलाह देते हैं। इसकी वजह यही है कि ये थायराइड ग्रंथि को नॉर्मल करता है। थायराइड ग्रंथ के लिए भी ये बहुत फायदेमंद साबित होता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए अमरूद के कई सारे गुण से जुड़ी हुई जानकारी को लेकर के आए थे। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।